नमस्कार बुरे खानी बाज के लर्निंग वीडियो में चंद्र कौन्स में ताने चल रही है तो उसके विभिन प्रकार जो हमारे बाज में जो भी पॉसिबिलिटीज हैं उसके उपर चर्चा चल रही है तो आज जब गाने वाला सरगम लेता है तो सरगम कैसे लेता ख्याल में उस सरगम के मैंने पैटरन बताय थे अपने लर्निंग वीडियो में तो जैसे आज एक पैटरन धानीसासा, नीसा गागा, सागा-मामा, गामा-धादा, मादा, नीनी, धानीसासा तो यह जो स्ट्रोकिंग है ना धानीसासा साचा की स्ट्रोकिंग नीसा गागा सागा मामा गामा धादा तो जो स्ट्रोकिंग है इसके उपर सरगम को बताती है कि हम गाने वाला सरगम गाने वाला है और ये अलग-लग पैटर्न में यही स्ट्रोकिंग कैसे कैसे बच सकती है वही बताता हूँ, देखे दानी सासा नीजा गागा, सागा मामा ये पैटर्न है अब धानी सासा नीजा अभी देखे, गागा सानी अब देखे पाल प्राइबे, देखे और बाल देखे ये कि अपानी सासा नीजा प्राइबे झाल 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 तो यह सरगम के जूद जितने भी तरह तरह के पैटरंस हो सकते हैं क्योंकि मैं सब कुछ बता चुका हूँ अब आप समझेंगे तो बजा पाएंगे यदि मैं हर चीज की ऐसे नोटिशन ही करता रहूँगा तो ना तो कभी आपको भूरे खानी बाजा आना और ना ही वो बजना इसके लिए अब आपको अपने दिमाग के जो परदें हैं उनको खोलना पड़ेगा हर चीज मैं अल्रीडी एक्स्प्लेइन कर चुका हूँ पहले उन वीडियोज को देखना पड़ेगा उससे सामंजस से बिठाना पड़ेगा पैटर्न को याद करना पड़ेगा और फिर उसको कैसे मैं प्रियोग कर रहा हूँ उसको देखना समझना सुनना और फिर करना है चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद